नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एडवोकेट Tribhuwen Kaushik और आप लोग देख रहे हैं मेरा वीडियो ब्लॉग। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे मसले पे बात करने जा रहा हूँ जिस पे, जिसके बारे में सुन के शायद आपको लगे कि शायद ये आपके साथ भी कभी हुआ। दोस्तों, आज का जो मेरा वीडियो बनाने का जो टॉपिक है वो टॉपिक है कि अगर आप कभी किसी के साथ रिलेशनशिप में रहे हैं, यानी कि आपका बॉयफ्रेंड या आपका, आपकी गर्लफ्रेंड, और अगर उन लोगों ने आपसे फिजूल खर्ची कराई, यानी कि उन लोगों ने आपके पैसे का और आपके इमोशंस का इस्तेमाल किया, और जब आपका रिलेशनशिप ये ख़त्म हो गया, तो क्या आप उन लोगों से जो आपने अपना पैसा जो उनके ऊपर खर्च किया, क्या वो पैसा आप वापस ले सकते हैं? दोस्तों, आज इसी के बारे में बात करेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए। दोस्तों, आइए आज का ये वीडियो ब्लॉग शुरू करते हैं। दोस्तों, मुझे आ, मेरे एक सब्सक्राइबर ने ईमेल किया, वो काफ़ी एक डिटेल्ड ईमेल था। उनका कहना था that he was in a abusive relationship, जहां पे उनकी गर्लफ्रेंड जो कि उनसे उम्र में बड़ी थी और शादीशुदा थी, उन्होंने जो है उनका इस्तेमाल किया, यानी कि जो मेरे सब्सक्राइबर जिन्होंने मुझे ये डिटेल्ड ईमेल दिया, उन्होंने आ, उनकी गर्लफ्रेंड ने उनका इस्तेमाल किया, वो शादीशुदा थी और उसके बावजूद इस बात को छिपाते हुए उन्होंने ये जो मेरे सब्सक्राइबर एक्स हैं, मैं अटॉर्नी क्लाइंट प्रिविलेज के थ्रू उनकी डिटेल्स आपके साथ शेयर नहीं कर सकता हूं, लेकिन ये जो मेरे सब्सक्राइबर एक्स हैं उनके साथ धोखाधड़ी की और उनसे लाखों रुपए जो है ऐंठे। तो अब बात यह है कि क्या ये जो मेरे सब्सक्राइबर एक्स हैं इनके पास कोई लीगल रेमेडी है उस पैसे को वापस लाने के लिए? तो दोस्तों आइए अब इसी के बारे में हम जो है डिस्कशन करते हैं डिटेल में। तो दोस्तों, कानून में जो हमने अभी आपके सामने समस्या डिस्कस की, इसको भी आ, अच्छे तरीके से लीगली डील करने के लिए प्रोविजंस हैं। दोस्तों, सबसे पहले सिविल इसका जो है अंडरस्टैंडिंग समझ लेते हैं कि सिविल कानून क्या कहता है। तो दोस्तों, सिविल कानून यानी कि कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के हिसाब से अगर आपने अपनी रिलेशनशिप में जो पैसे खर्च किए और अगर आपके पास उसका ब्यौरा यानी कि आपके पास उसकी डिटेल्स हैं, तो ये जो आपका जो बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड है जिसने आपके इमोशंस का इस्तेमाल करते हुए आपसे धन का खर्च करवाया और आपके पास अगर इसका ब्यौरा है तो आप उसके खिलाफ रिकवरी सूट दायर कर सकते हैं, यानी कि ऑर्डर 37 सीपीसी के हिसाब से आप एक रिकवरी सूट जो है आप कर सकते हैं। आ, ये रिकवरी सूट करने से पहले आपको एक लीगल डिमांड नोटिस भेजना पड़ेगा, तो ये आप कर लीजिए। तो ये जो मेरे सब्सक्राइबर एक्स हैं उनके लिए ये इन्फॉर्मेशन है कि वो एक लीगल नोटिस भेज के रिकवरी सूट जो है दायर कर सकते हैं। अब बात करते हैं क्रिमिनल रेमेडी के बारे में।
तो दोस्तों, ये जो मैंने सिचुएशन यानी कि जो मसला आपके सामने डिस्कस किया, ये जो मेरे सब्सक्राइबर एक्स हैं उनके पास जो है चार सौ बीस यानी धोखाधड़ी के तहत क्रिमिनल मुकदमा दर्ज कराने का भी लीगल रेमेडी अवेलेबल है। तो आपने जो सब्सक्राइबर एक्स आपने जो डिटेल्स मुझे शेयर की उसके तहत आप ये सिविल कार्रवाई भी कर सकते हैं और धोखाधड़ी के सेक्शंस के तहत यानी कि चार सौ बीसी के तहत आप जो है इन आ, आपकी जो ये महिला फ्रेंड हैं इनके या जो आपकी महिला फ्रेंड थी उनके खिलाफ आप जो है ये क्रिमिनल मुकदमा भी दायर कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप ऐसे रिलेशनशिप्स में हैं जहां पे आपके पार्टनर्स यानी आपके बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड अगर आपका इस्तेमाल कर रहे हैं, आपसे धन खर्च करा रहे हैं, तो ये मेरी आपको एडवाइस है कि अगर आपको लगता है कि ये आप किसी दबाव के चलते कर रहे हैं तो आपको ये नहीं करना चाहिए and you should come out of relationship like that as soon as possible. तो दोस्तों, ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो ब्लॉग। अगर आप लोग ये मेरा वीडियो ब्लॉग देख रहे हैं फेसबुक पे तो आप इसको लाइक और शेयर करिए, कमेंट्स भी करिए और दोस्तों व्हाट्सएप पे भी इसको शेयर करिए, जिससे कि जिन लोगों के साथ ये इमोशनल धोखाधड़ी और फाइनेंशियल धोखाधड़ी हो रही है वो लोग कानून की उचित धाराओं में कार्यवाही करें। दोस्तों, कई बार जो है हम सिर्फ आ, कि लोगों को बात ना पता चल जाए इसके चलते जो है हम ये जो है पैसों का आ, जो हमने रिलेशनशिप में जो इन्वेस्ट किए होते हैं उनको हम नहीं मांगना चाहते हैं। लेकिन आप अगर अब्यूसिव रिलेशनशिप में रहे हैं जहाँ पे आपका धन लूटा गया है आपके बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के द्वारा, तो आप इसको रिकवरी सूट और क्रिमिनल मुकदमों के तहत आप इसको वापस ले सकते हैं। हाँ, बस आपके पास इसका प्रूफ होना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, नमस्कार।